प्रेम से बोले शंकर भगवान की जय, माता गौरी पार्वती की जय, गणपत ललनमा की जय, सच्चे दरबार की जय। माताएं बहनें, मैं एक करवा चौथ माता की कथा सुनाने जा रही हूँ। कार्तिक मास कृष्ण पक्ष चौथ के दिन करवा चौथ व्रत की जाती है। हर सुहागने अपने पति की लंबे आयु के लिए कामना करती है। इस व्रत को पूरे दिन निराहार निराजल रह के व्रत करती है, कोई फलहार नहीं करती है। जब चंद्रमा की पूजा हो जाती है, चांद निकल आती है, तो चंद्रमा की पूजा करके पुआ पकवान पूड़ी मिठाइयाँ जितना चीज खा सकते हैं। ये नहीं कि नमक नहीं खाना है, नमक भी खाना है, सब कुछ खाते हैं इस व्रत को करते हैं। तो, तो मैं चौथ माता की कथा सुनाने जा रही हूँ। इस कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। आदि नहीं, आदि सुनने में चौथ माता का अपमान होगी, पूरा सुनने में चौथ माता आपके पति को रक्षा करेंगे, सुहाग की लंबी आयु होगी और कभी भी आपके पति के ऊपर कोई भी पता नहीं आएगा, आए हुए भी पता टल जाएगा। कथा आदि अधूरी नहीं सुनना चाहिए, इसलिए कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। जय माता रानी, जय अम्बे माता, जय माता गौरी। माता एवं बहने, एक साहूकार थे, उनका सात बेटा थे और एक बेटी थी। तो साहूकार अपना बेटी से बहुत प्यार करते थे, इतना प्यार करते थे कि कहना नहीं। सात बेटा और एक बेटी, तो बेटा और बेटी तो दुनिया संसार में सबको ही प्यार करता है बेटा बेटी से। सातों बेटा का ब्याह हो गया, बेटी का भी ब्याह हो गया। बेटी ससुराल चल गई, ससुराल चल गई तो सातों भाई जो है कहने लगा कि यह बहन ससुराल चल गई है तो घर सूना लगता है, घर एकदम बिल्कुल सूना लगता है। साहूकारिन बोली कि अरे बेटा सूना लगता है तो हो लगने दो, बहुत जल्द कार्तिक मास आने वाला है, जब कार्तिक मास आ जाएगा तो अपना बहन को घर लिवा लाना, अपने भाभिया के साथ पहला करवा चौथ करेगी, क्या दिक्कत है। जो साहूकार के बेटा थे वो सातों भाई कहने लगे कि हाँ माँ, बड़ी खुशी की बात है। सातों बेटा इंतजार करने लगे। जब आश्विन का पूर्णिमा आया तो अपना बहन को घर लिवा लाए, घर लिवा लाए। लेकिन बेचारी बहन जो थी वो साजा सवार के साड़ी कपड़ा रखी और भूल से उसका ससुरालय में छूट गया, वो ला नहीं पाई, गलती से ससुराल में रह गया। आज तो जमाना में तुरंत बाइक है, कार है, तरह तरह की सुविधा है, लेकिन पहले का जमाना में कोई सुविधा नहीं था, तो बड़ी मुश्किल पड़ जाता था आना जाना, पैदल की रास्ते नहीं तो डोली कहार से, ये आदमी घोड़े गाड़ी से, बैलगाड़ी से जाते थे, उसका सवारी करते थे, फिर भी बड़ा समय लगता था जाने में। जो साहूकार की बेटी थी अपना ससुराल गई। करवा चौथ का दिन आया तो सब सातों भौजाई जो है सज धज के सोलह श्रृंगार में नए वस्त्र पहन के तैयार थी। अब इसका पास तो कपड़ा है ही नहीं, जाके अपना माँ से कहती है कि माँ मेरे पास साड़ी नहीं है, मैं क्या पहन के करवा चौथ व्रत करूं। बोली माँ की बेटी जाओ अपने भाभी के पास जाओ, बड़ी भाभी से मांग लेना, शायद तुम्हारे भाभी के पास तो कपड़ा होगा। बड़े भौजाई बेटी की तरह मानती थी। साहूकार की बेटी गई अपने बड़े भाभी के पास, भाभी मुझे एक साड़ी दे दो, तुम्हारे साथ हम भी सज सवर के तैयार हो जाएंगे और पूजा कर लेंगे। करवा चौथ व्रत करने के लिए मेरे पास कोई कपड़े नहीं है। जब इस बात को बड़े भौजाई सुनी तो कहती है कि ननद जी मेरे पास कपड़े हैं लेकिन सब पहना हुआ है, नया नहीं है, मैं कहां से दूं। दूसरी भौजाई के पास गई, तीसरी भौजाई के पास गई, चौथी भौजाई के पास गई, पांचवी, छठी, सातवीं के पास गई। तो सातवीं कहती है कि देखो भाई मेरे पास साड़ी तो है लेकिन मेरा साड़ी में दाग नहीं लगना चाहिए, यदि साड़ी में दाग लग जाएगा तो तेरा खून से चुनरी रंगवा देंगे। कहती अरे भाभी अपना साड़ी तो दो मुझे, खून से बाद में रंगवाना, साड़ी तो मुझे दे दो।
साड़ी भौजाई दे दी। जब भौजाई साड़ी दे दी तो साहूकार की बेटी बड़ा सज सवर के साड़ी पहन ली और साड़ी पहन के और व्रत कर ली। व्रत कर ली। पहले के जमाने में कच्ची मट्टी का मकान रहता था। कार्तिक का महीना था, भगवान का तो कहना ही नहीं। चांद निकला पूजा की, पाँव फिसल गया, वो गिर गई और मिट्टी लग गया उसका कपड़ा में। बारिश हो गया था, इस कारण पाँव फिसला और मिट्टी लग गया कपड़ा में। क्या करती है बेचारी की अपना वस्त्र खोल के तुरंत पूजा की थी तो कैसे खोलती तुरंत? तो सबको जानते हैं कि पूजा करके तुरंत नहीं खोलल जाता है कपड़ा, थोड़ा समय के बाद बैठ के कुछ देरी आराम करके उसके बाद खोलल जाता है कपड़ा। तो बेचारी देर से खोली, खोल के और धो के और भौजाई के कमरा में चुपचाप जाके रख दी। भौजाई जब उघार के देखी है तो देखती है कि अरे इसमें तो दाग लग गया है। अपना पति से कहती है कि सुनिए, आपका जो बहन है, देखिए जब नैहर से भी वस्त्र आता है तो पहनती है नहीं, करवा चौथ में सास को बैना के रूप में दे देती है। जो भी नैहर से आता है सास के बैना के रूप में दे देती है कि लीजिए माँ जी ये आपका है। वही परंपरा बना। तो क्या हुआ कि साहूकार की बेटी जो है धर दी और वो कहती है अपना पति से कि देखिए साहूकार की बहू, आपकी बहन मेरा साड़ी तो पहन ली, लेकिन सोच लीजिए दाग लग गया है, बहन का खून से चुंदरी रंगवा के ला के दीजिएगा और नहीं तो फांसी लगा के मर जाएंगे और जीवन भर जेल में चक्की पीसिएगा। ये बात सुन के साहूकार के बेटा, साहू छो, बे, छोटा बेटा कहता है कि अरे सात गो भाई का एक ही गो तो बहन है, कैसे निर्दयी नियन कहती हो, ऐसा तो मत बोलो मेरे बहन के बारे में, मुझसे ये सब नहीं होगा। उसका पत्नी कहती है तो जेल खटने के लिए तैयार हो जाइए, हम मर जाएंगे तो खुशी मिलेगा, मेरा साड़ी खराब कर दिया है। उसका पति कहता है एक साड़ी के बदले चार ला देंगे, लेकिन वो तैयार नहीं हुई।
जब तैयार नहीं हुई तो चार दिन आठ दिन के बाद बहन बोली कि माँ हम मईके जाएंगे, अपना ससुराल जाएंगे मईके से। छोटा भाई कहता है कि अरे बहन तू अकेली जाएगी, हम तुमको पहुंचा देंगे दीपावली से पहले। जानते हैं कि तुम अकेली हो तो अकेले नहीं जाने देंगे, हम पहुंचा देंगे। तो जो भाई था, भाई क्या किया कि जो साड़ी था साड़ी झोला में रख लिया और एक कटार हाथ में जो था झोला में रख लिया। तो बहन देखती है तो कहती है, सड़िया जे लेला भैया हमारो विदाइया जी, हमारो विदैया जी। अरे कटरा कहे लागी ले लहू हो राम, अरे कटरा कहे लागी ले लहू हो राम। भाई कहता है, अरे जो तो हरो जे रहिया बहिनी बीजू बन जांगला वारे, बीजू बन जांगला वारे। अरे बगवा सिरवा डरे ले लिए हो राम। रहिया में बड़ फसते बहिनी काटा से कुसावारे, काटावा से कूटा कुसावा। अरे काटिए छाटिए राह बनाए वो हो राम। भाई कहता है कि देखो बहन, तुम्हारा जाते जाने जाते जाते तो रास्ता पड़ जाता है बीजू वन जंगल, तो रास्ता पड़ जाता है तो क्या करेंगे, कोई बाघ सियार आएगा तो उसको कटरा से काट देंगे, और कुछ भी काटा कुछ बजेगा तो उसको छाटते चल जाएंगे। ठीक है भैया, बड़ा खुशी की बात है। घर से विदा हुई बहन अपने माई के गले लगी, भौजाई के गले लगी, निकल दी, चलने लगी। चलते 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 बीजू वन जंगल में पहुंच गई। रास्ता वही था ससुराल जाने का। जोरों का धूप लगा। बहन कहती है कि भैया हमको बहुत जोरों से धूप लग रहा है, हमको पानी पिला दो भैया, प्यास लगा हुआ है। भाई तो मौका देख रहा था, भाई ने पानी पिलाया और बोला बहन थोड़ी देर आराम कर लो। बहन जो है आराम करने लगी तो ठंडी ठंडी छांव में बैठी हुई थी। बहन का आलस लगने लगा तो भाई ने चादर बिछा दिया, बहन सो गई। और जब बहन सो गई गहरी नींद से, बहिनी के बैठे खातिर भैया गईले चांदाना बीरी छिया जी, चांदाना बीरी छिया जी। अरे घोटे घोट पनिया पिया वालन हो राम, अरे घोटे घोटा पनिया पिया वालन हो राम। छैया बहिनिया जे बैठे भैया संगवा, बैठे भैया संगवा। अरे आई गेले ठंडिया सुखा निंदिया हो राम। झट से निकाले भैया कटरी बाधरिया हो, कटरी बाधरिया। अरे औरो में ललका चुंदरिया हो राम, अरे औरो में ललका चुंदरिया हो राम। एक कटरा मरले भैया आधा सीरा कटले हो, आधा सीरा कटले। अरे दोसरे कटरा टूटल पारनामा हो राम। ते सारे काटरवा बहिनी भैले दुई खंडावा हो, भैले दुई खंडावा। अरे भैया ना चुंदरी रंगावले हो राम। छटपटा जियरा करी निकाले पारनामा हो, निकाले पारनामा। अरे बहिनी दिहले आशीर्वदिया हो राम। देखिए दीदी, भाई जो है झोला में से निकाल लिया सड़िया और कटार और बहन को गर्दन काट दिया और उसका रक्त से अपना सड़िया रंग लिया पत्नी का। तो बहन के आत्मा निकल गया उसके शरीर के अंदर से। और देखिए आशीर्वाद देता है कि जुगा जुगा जियो भैया अमर हो वो शरीरिया जी, अमर हो वो शरीरिया जी। अच्छा से चुंदरी रंगाई हो राम, अरे अच्छा से चुंदरी रंगाई हो राम। ए हो जे बतिया भैया मैया से ना कहिया जी, मैया से ना कहिया। अरे रोई रोई हती देतई प्रणामा हो राम। ए हो जे बतिया भैया भैया से ना कहिया जी, भैया से ना कहिया, अरे वो हो भैया तोहरो के मारा तन हो रम, अने उनकर हाली आखी के पुतरिया हो राम। ए हो जे तू बतिया भैया बहनोइया से ना कहिया, बहनोइया से ना कहिया, अरे वो ना ले ले तन बादलावा हो राम। बेचारी का आत्मा कह रहा है कि देखिए भैया मारे के तो मार दिए, बेस किए, लेकिन किसी से कहिएगा माँ, टोला पड़ोस में भी मत कहिएगा, ताना मारेगा। हमको मातारी से मत कहिएगा, नहीं तो रो रो के अपना प्राण हत देगी। और मेरे पति से मत कहिएगा, वो आपको मार डालेंगे। मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा भैया, आपका मृत्यु मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। हम भगवान से प्रार्थना करेंगे कि हे भगवान, मेरा हर जन्म में आप जैसा भाई मिले कि आपके हाथों मेरा मृत्यु हो। भाई निर्दयी क्या करता है कि जमीन खोद के और दबाने लगता है, दबा के चल आता है। तो एक सियार जो है ऊपर पर्वत पे रहता था, वही पहाड़ी पे, पहाड़ी पे तो वो खाने गया सियार उस मृत के कटा हुआ सिर के। तो सियार जो है उसको कटने लगा, तो उसमें से आवाज आता है कि हाथ तोरा जुड़ियो भैया, गोड़ा तोरा परियो जी, गोड़ा तोरा परियो जी, अरे मत खाहू को माला शरीरिया होना, अरे मत खाहू को माला शरीरिया होना। भाई निर्दयी हथी कटलन गारा दनिया हो, कटलन गारा दनिया, अरे भौजी कारण में भैया मारलन हो रम। सियरवा कहता है कि ठीक है, तो भौजाई किस कारण से मरवाई? तो वही कहती है साड़ी के कारण। सियार जो है पूरा जंगल में ढिंढोरा पिटवा दिया कि भाई कोई नहीं इसको खाना। एक कहती है कि हम सत के हैं, मेरा कोई नहीं खाओ, मेरे पति खोजने आएंगे, रास्ता बता देना मेरे पति को।
अब क्या होता है दीदी, उसका पति जो है चार दिन आठ दिन आशा देखे, आशा देखने के बाद लगा कि मेरा पत्नी नहीं आई तो अपना ससुराल गए और जाके सास से, साला से, सरहद सरहद से सबसे पूछे। सब कोई कहते हैं कि नहीं वो तो चल गई है। उसका पति कहते हैं कि नहीं मेरा पत्नी घर पे नहीं गई है। छोटा भाई कहता है कि अरे उसको तो नानिहाल जाने का शौक था, शायद नानिहाल गई होगी। दीदी अब क्या होता है, जो भाई हैं, भाई चले गए उसको खोजने के लिए, उसको पति भी खोजने के लिए चले गए। खोजते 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 सगरो छान मारे, भूखे प्यासे सब खोजने लगे। तो जंगल के ओर, जो उसी जंगल में खोजते खोजते चले गए। तो बैर जो होता है दीदी, बैर, बैर जो था लदबुद फरा हुआ था, उसी पे जलमा हुआ था बैर, लदबुद फरा हुआ था। तो उसका जो पति हैं, पति तोड़ने गए बैर को। तो पति जब तोड़ने गए तो उसमें से आवाज निकलता है, कटवा से कुसवा सामी जड़ से ना काटी हाजी, जड़ से ना काटी हाजी, अरे गड़ी जई तो तोरो के कटवा हो राम, कटवा गड़ तो सामी बहतो ना रक्ता जी, बहतो ना रक्त, अरे मोरो जियरा कैसे के मन तो हो राम। बेचारा सुन के कहते हैं कि अरे यहाँ पर से आवाज निकलता है, बेचारा डर से आ गया वहां से हट के। साला लोग भी खोजने आया था, आया तो सब लोग इकट्ठा हो गए, कहते हैं कि देखिए ना यहाँ पर तोड़ने गए तो आवाज निकलता है, आवाज निकलता है तो हाँ, छह साला थे, छोटा वाला नहीं थे साथ में, सात गो वहां पर थे। गए देखते हैं तो भाई गया तोड़ने की, हम तोड़ते हैं। तो बड़ा भाई जो था तो जैसे हाथ लफाया तो बहन के मुख से आवाज निकलता है, कि धीरे धीरे तुड़िया भैया खटे मीठे बैरिया जी, खटे मीठे बैरिया जी, हथवा क गड़त जिरहुल कटवा हो राम। गड़ियों में जैतो भैया हाथे जिरहुल कटवा जी, हाथे जिरहुल कटवा, अरे तोहरो दार दिया कैसे सहवै हो राम। बहन कहती भैया धीरे से तोड़िएगा, कांटा गड़ जाएगा। अब तो भाई भी आया कि भाई वहां पर कोई है, कोई तो है, कुछ तो है। सातों मिल के कहते हैं कि अब यहाँ पर हम कोड़ खत के देखेंगे। सियार और सियारिन जो था यहाँ पर आया, कहता है कि देखिए भाई, आप जिसको तलाश में हैं, बताइए किसी को खोजने आए हैं? तो हाँ। तो एक पुरुष जो था एक स्त्री को काट के भर दिया है यहाँ पर। अब काट के जो भर दिया है तो जब से काट के भरा है यहाँ पर पूरा धींधी जलम गया है। कोई बैर तोड़ता है तो तोड़, तोड़ने नहीं देता है, कोई नहीं तोड़ के ले जा सकता है। ये बोलने लगता है कि भाई मत तोड़ो, औरत है तो हाँ। एक सुंदर सा नौजवान लड़का था और एक स्त्री थी, उसको काट दिया और एक साड़ी रंग लिया और रंग के और लेकर चला गया और वो बेचारी को काट दिया तो वो अपना यह पर झांक दिया है, और हम जब खाने गए तो हमको खाने नहीं दिया। उसको आत्मा बोलने लगा। सातों मिलके अब उसको खोदने लगे, सारा पेड़ पत्तियां वहां पर के हटा दिए, कबाड़ के जड़ से फेंक दिए। बहन जो है, बहन बेचारी वहां पर पड़ी हुई थी। उसका पति के कानी उंगली में अमृत घरिया था। पति के उंगली में जब कानी उंगली में बसता था अमृत घरिया, तो उंगली ठेकते ही उसका मुख पर ठेका और पत्नी उठ के बैठ गई। जब पत्नी उठ के बैठ गई तो सातों भा-, छह भाई और पति देखता है, कहता है कि अरे बहन तुम्हारे हाल ऐसे कैसे हुआ? कहती है कि भैया पता नहीं क्या हुआ, नहीं पता। सियार तो सारा कहानी बता दिया था। जो पति है उसका कहता है कि भैया आप जब जिएंगे तो इसका वर्षों पुराना रिश्ता बना रहेगा, अब ये जिएगी तब, लेकिन जब ये मर जाएगी तो सब खत्म हो जाएगा। इसलिए भैया हम इसको अपना घर ले जा रहे हैं। सातों भाई, छह भाई जो हैं अपना बहन को विदाई दे दिए और बेचारी बहन जो थी अपना पति के साथ ससुराल आ गई। जब छह भाई लौट के गए तो छह का पत्नी पूछने लगी कि मैया मिली, सतोलवा मिली, सतोलवा मिली, सतोलवा मिली? हाँ मिली। कहाँ मिली? तो वन में उसको कोई काट के भर दिया था, वन में कोई काट के भर दिया था। कैसे? तो किसी का उसको रक्त से चुंदरी रंगाया हुआ पहनने का शौक था, इसीलिए उसको काट के भर दिया था। बड़की कहती है, बड़ी वाली जो थी वो अपना छोटी जेठानी देवरानी से कहती है कि एक सड़िया के बदलल सात सड़िया ले लेती, मेरा ननद के नहीं काटती, मैं अपना आग के पुत्री बना के उसको रखते हैं। जो महतारी है वो कहती है कि किस कारण मेरा बेटी को मार डाली है? वो सड़िया के कारण। सारा संपत्ति हम तुमको दिए, सारा संपत्ति के उत्तराधिकारी तुम बनी, भागीदारी तुम बनी, और एक सड़िया मेरा बेटी दो घंटा पहन ली तो उसको प्राण ले ली उसके कारण। मेरे नजर से तुम हट जाओ, मेरे राज से निकल जाओ। छह भाइयान जो हैं छोटे वाले को अलगा कर दिए, अलगे करके और उसको कुछ भी जायदाद में हिस्सा नहीं दिए। अब छोटा वाला और छोटी वाली दोनों मिलके मेहनत मजदूरी दूसरे को घर में करने लगे। धीरे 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 समय बीतता गया, समय बीतता गया। करवा चौथ का दिन आ गया। छह भाई जो थे अपने बहन के लिए सुंदर साड़ी खरीदे, सिंगार खरीदे, तरह तरह के कलेवा बनाए कि बहन के घर हम पहुंचाने जाएंगे, मेरा बहन करवा चौथ व्रत करेगी। छोटा वाला है वो कहता है कि यही मौका है बहन से क्षमा मांगने के लिए। छोटा वाला सोलह सिंगार खरीद लिया, साड़िया खरीद लिया और छह से पहला ही वो पहुंच गया अपना बहन के ससुराल। जाके बहन को दिया कि बहन मुझे माफ कर दो, जो मुझसे गलती हुआ था बहन मुझे माफ कर दो, अब दोबारा गलती ऐसा नहीं होगा। बहन जो है वो भाई के हाथ पकड़ के कहती है कि भैया माफ तो हम उसी दिन कर दिए थे जिस दिन मेरा गर्दन पे आप लगा दिए थे तेगा।
जिस दिन गर्दन पर तेगा लगा दिए थे हम भैया सोए हुए नहीं थे। भाभी को सारी बात हम सुन गए थे कमरा में भैया, तो हम जान रहे थे कि आप मेरा प्राण लेंगे, तो सोने का नाटक कर दिए थे भैया। और आप गर्दन चला, गर्दन पर तेगा चलाए, मेरा तन का गहना उतारे, मुझे सब पता है भैया। भूल कर भी मैं का हम करवा चौथ करने नहीं जाएंगे। आप करवा चौथ पर मेरे घर आएंगे, आपके घर हम करवा चौथ नहीं करने जाएंगे। छोटा भाई जो था कबूल किया कि बहन जब तू करवा चौथ व्रत करेगी तो सारा सिंगार का पेटारी और चुंदर हम लेकर आएंगे, फल पलहरिया सब कुछ लेकर आएंगे, और तुम अपने सास को बैना के रूप में या तो जेठानी के या तो तुम्हारे बड़ी ननद हो या तो बुआ सास हो या कोई भी हो, उसको दे देना। मेरा वस्त्र नहीं पहनेगी तो दे देना। बहन बोली भैया हम यही करेंगे, एक चुंदर के लिए जब आप प्राण ले सकते हैं भैया तो आपका चुंदर हम कैसे पहनेंगे। बेचारी करवा चौथ जब की छो भाई पहुंचे सब कुछ लेके, ओहो भाई पहुंचा, पूजा पाठ करके अपना सास के गोड़ लगी और उनको अपना बैना के रूप में डलवा में करके मोहरी वैसी दे दी। और जो छह भाई थे, छह भाई भी ले गए, तो कुछ सास के, कुछ ननद के, कुछ गोतनी के, सब से ले दे के और आशीर्वाद ले ली। युगो युग तक मैका वो करवा चौथ व्रत करने नहीं गई। जब भी करती थी करवा चौथ व्रत तो अपना ससुराल में ही करती थी, मैका नहीं जाती थी। देखिए गुरु भाई बहना, माताएं एवं बहनें, ससुराल और मैका क्या कर सकता है। भाई जो भौजाई थी वो कसाई थी, भाई भी उसी तरह था। भाई तो किसी चीज का भी रक्त से रंगा के दे सकता था ना, लेकिन वैसा नहीं किया। तो माताएं बहनें, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो का लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर दिन नए हैं तो चैनल का सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी को दबाएं, जो कि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए, आप मेरा कथा सुन सकें। कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें।